नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. और यूनिवर्सिटी एग्जाम को लेकर बहुत ही बड़ी अपडेट लेकर आया हूं। यहां पे आज की ये न्यूज़ अपडेट है, जागरण ब्यूरो में ये प्रिंट हुई है, जिसमें लिखा है कि अंतिम वर्ष को छोड़कर बाकी जितने भी स्टूडेंट हैं जो इंटरमीडिएट सेमेस्टर के हैं उनको जो है promote किया जाएगा। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट है, यूजीसी ने ये फैसला दे दिया है। मैं आपको पूरी अपडेट दिखा देता हूँ। आप सभी को पता है कि कोरोना महामारी लगातार बढ़ती जा रही है और इसी को लेकर जो यूजीसी है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग है, परीक्षा करवाने का जो फैसला है आपके विश्वविद्यालय पर छोड़ दिया है, जो कि आपकी यूनिवर्सिटी होगी उन्हीं पर यह फैसला छोड़ दिया है कि वो स्थानीय हालात को देखते हुए अगर उनको एग्ज़ाम करवाने हैं तो एग्ज़ाम भी करवा सकते हैं। अगर वो चाहते हैं कि जो आपके स्थानीय हालात बिगड़े हुए हैं कोरोना के कारण, तो वो अपने स्टूडेंट को जो इंटरमीडिएट सेमेस्टर के हैं उनको promote करने का भी फैसला ले सकेंगे। हालांकि जो स्थिति अब चल रही है, आप सभी को पता है कि कोरोना महामारी लगातार बढ़ती जा रही है, तो ज़्यादातर जो विश्वविद्यालय हैं उन्होंने जो अपने इंटरमीडिएट सेमेस्टर हैं उनको जो है promote करने का फैसला ले लिया है, उनको अगली क्लास में जो है promote कर दिया गया है। और जो Final year के स्टूडेंट हैं सिर्फ उन्हीं के एग्ज़ाम अभी तक करवाए जा रहे हैं। आप सभी को पता है Kurukshetra University में भी 17 मई से एग्ज़ाम है जो Final year के हैं पीजी के और बीटेक के आठवें सेमेस्टर के भी एग्ज़ाम होंगे, ऑनलाइन होंगे। और इसी प्रकार से आपको पिछले साल भी जो है promote किया गया था और आपको जिस प्रकार से पिछली बार promote किया गया था उसी प्रकार से promote किया जा सकता है। लेकिन ये फैसला जो है अभी आपका जो यूनिवर्सिटी है उसके ऊपर छोड़ दिया गया है। आपकी यूनिवर्सिटी जो है अभी गाइडलाइन जारी करेगी या नहीं, ये यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि वो promote करना चाहती है या फिर आपके एग्ज़ाम जो है कंडक्ट करवाना चाहती है। अगर आपकी यूनिवर्सिटी चाहती है कि एग्ज़ाम हो तो वो एग्ज़ाम भी ले सकती है, promote करना है तो promote भी ले कर सकती है। तो यूजीसी ने फैसला आपकी यूनिवर्सिटी पर छोड़ दिया है। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट है। अब जो है आपको अपनी यूनिवर्सिटी के नोटिफिकेशन का इंतज़ार करना होगा। तो जितने भी इंटरमीडिएट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उनको promote करने का जो निर्णय है वो यूजीसी ने दे दिया है। बाकी बाकी जो भी अपडेट आती रहेगी आपको बताता रहूँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।